असेसमेंट ईयर 2024-25 के लिए अगर आप नया टैक्स रिजीम ऑप्ट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ कुछ बेनिफिट्स या फिर कुछ डिडक्शंस जो नए टैक्स रिजीम में अलाउड हैं और आप ले सकते हैं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला बेनिफिट क्या है? तो पहला बेनिफिट ये है कि जो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट है उसको बढ़ाकर तीन लाख रुपए कर दिया गया है। जैसा कि आपको पता होगा कि बेसिक एग्जम्पशन लिमिट ढाई लाख रुपए होती है, ठीक है, उसको बढ़ा के तीन लाख रुपए कर दिया गया new tax regime में। नेक्स्ट है स्टैंडर्ड डिडक्शन अब आपको मिलेगा new tax regime में भी मिलेगा पचास हजार रुपए तक का, अगर आप सैलरीड पर्सन हैं या फिर आप पेंशनर हैं। ठीक है, असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस में नहीं था, चौबीस पच्चीस में इसको ऐड कर दिया गया है। नेक्स्ट, अगर आपको फैमिली पेंशन मिलती है तो फैमिली पेंशन का डिडक्शन भी आपको मिलेगा पंद्रह हजार या फिर फैमिली पेंशन जितना मिला है उसका वन थर्ड अमाउंट, दोनों में से जो कम रहेगा उतना डिडक्शन आप ले सकते हैं अगर आपको फैमिली पेंशन मिलता है। नेक्स्ट है कि आपका चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शन तो नहीं मिलने वाले, बट दो डिडक्शन आपको मिलेंगे, एटी सी सी डी टू जो कि एन पी एस के लिए होता है और एटी सी सी एच टू जो कि अग्निवीर कॉर्पस फंड में कंट्रीब्यूशन के लिए होता है। ठीक है, अगर आप, आपने ध्यान दिया होगा तो आपको पता चल गया होगा कि जो गवर्नमेंट वाले कंट्रीब्यूशन है ना सिर्फ वही अलाउड है। ठीक है, आपके जो कंट्रीब्यूशन है वो अलाउड नहीं है, जो गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन करती है आपके बिहाफ पे वो बेसिकली अलाउड है यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट है interest on home loan. Interest on home loan अगर आप पे करते हैं तो अगर आपकी प्रॉपर्टी let out है, मतलब आपको रेंट भी आ रहा है उस प्रॉपर्टी से, ठीक है, तो इंटरेस्ट अलाउड है होम लोन का। बट अगर आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है, उस पर आपने लोन लिया है, उस पर आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, तो वो आपको अलाउड नहीं है, वो आपको new tax regime में नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको old tax regime ऑप्ट करना पड़ेगा। नेक्स्ट बेनिफिट क्या है, आप शेयर मार्केट के लॉसेस को कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अलाउड है। बट हाउस प्रॉपर्टी का जो लॉस है उसको आप कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते। ठीक है, मतलब हाउसिंग लोन पे आपने इंटरेस्ट पे कर दिया, इंटरेस्ट दिखा दीजिए, आप इसको यूज नहीं कर पाए तो कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है रिबेट आपको मिलने वाला है पच्चीस हजार तो पच्चीस हजार रुपए तक का, मतलब टैक्स का रिबेट आपको मिलने वाला है, मतलब रिबेट का अमाउंट जो है वो बढ़ा के पांच लाख से सात लाख कर दिया गया। ठीक है, new tax regime में आपको सात लाख तक का रिबेट मिलने वाला है, मतलब सात लाख तक के इनकम पे रिबेट आपको मिलने वाला है। Old tax regime में अभी भी पांच लाख ही है। ठीक है, मतलब नया टैक्स रिजीम अगर आप ऑप्ट करते हैं और आप इनकम, आपका इनकम सात लाख रुपए तक है तो आपको कोई भी टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है। इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आ जाता है सरचार्ज का, सॉरी सरचार्ज नहीं, मार्जिनल रिलीफ का। ठीक है, मैंने कल ही एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया था कि अगर आपका इनकम सात लाख से ऊपर भी जाता है ना तो मार्जिनल रिलीफ आपके टैक्स को कम कर देता है। कैसे करता है, एग्जाम्पल के साथ समझना है तो वीडियो आई बटन पे लिंक कर दूंगा, आप जाके देख लीजिएगा। मार्जिनल रिलीफ को बहुत अच्छे से समझाया है मैंने और ये भी बताया कि सात लाख के ऊपर भी इनकम जाता है ना तो भी आपका कितना टैक्स बच सकता है वो आप जाके समझ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बेनिफिट क्या है, नेक्स्ट बेनिफिट है ये बेसिकली जो बेनिफिट है ना सेक्शन 80 डबल जे डबल ए, ये बेसिकली बड़े बिजनेसमैन लोगों को मिलता है, ठीक है। अगर आप नए बिजनेसमैन जो है, बड़े बिजनेसमैन जो है, अगर नए एम्प्लॉयज़ को रिक्रूट करते हैं, ठीक है, तो उन पे जो खर्चा आता है, सैलरी का खर्चा या फिर अदर जो खर्चे होते हैं, उससे ज़्यादा का deduction section eighty double J double A में मिलता है, ठीक है। तो ये बेसिकली बड़े एम्प्लॉयर्स के लिए होता है, बड़े बिजनेसमैन के लिए होता है। अगर आप फिर भी समझना चाहते हैं section eighty double J double A कैसे काम करता है, तो आई बटन पे लिंक कर दूंगा, ऑलरेडी वीडियो बनाया है मैंने, इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाया है और अच्छे से समझाया है, ठीक है। तो आप वीडियो देख के समझ सकते हैं कि section eighty double J double A कैसे काम करता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें टैक्स रेट की न्यू टैक्स रेजिम में, यहाँ पे मैंने टैक्स रेट स्लैब्स यहाँ पे लिख दिए हैं, आप एक बार रीड कर सकते हैं। 3 लाख तक का तो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट मिल जाता है, 3 लाख से 6 लाख 5%, 6 से 9 10%, 9 से 12 15%, 12 से 15 लाख का इनकम 20%, अब 15 लाख 30%। अगर आप देखेंगे तो 5, 10, 15, 20 और 30 ऐसे रेट बढ़ रहे हैं और यहाँ पे 3-3 लाख का गैप है, 3 लाख, 6 लाख, 9 लाख, 12 लाख, 15 लाख, ठीक है। आई होप आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि स्लैब रेट भी क्या है न्यू टैक्स रेजिम में। ये वीडियो अच्छी लगी है, समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and all the best.